simplification के क्वेश्चंस को बनाने का अपना ही अंदाज होता है। यदि आपने मेरे आज के ट्रिक्स को फॉलो किया, देखने का नजरिया वो अपना लिया, तो simplification के 15 क्वेश्चंस जो मेमोरी बेस्ट हैं IBPS RRB clerk 2024 के लिए लास्ट ईयर के 6 मिनट से कम समय में सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन की, बहुत मजा आएगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, देखिए what should be the best approach. कुछ चीजें मन में होती हैं। ये 25 का स्क्वायर रूट है, यानी 5 इंटू ट्वेल्व सिक्सटी, सिक्सटी उड़ा दीजिए 203, 203। तो आप बहुत हुआ तो 203 लिखेंगे। और ये 21 से प्लस 22 यानी कि 225 आंसर। जल्दी बताइए, ऐसे सॉल्व करेंगे कि नहीं? देखिए मैं लिखता हूं, दरअसल ये 263 है minus twelve into square root of 25 है plus 462 divided by 21 is equal to what. आप देखते हैं कि ये 22 टाइम्स होता है। आप जानते हैं कि इसका स्क्वायर रूट 5 होता है और इस 60 को यानी कि यानी कि इस 263 में 60 लेस कर देंगे plus 22 is equal to what. इसका मायने क्या हुआ जल्दी बताइए। बस बस बस, क्वेश्चन का नक्शा ही बदल गया। बदला या नहीं? आइए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एंड क्वेश्चन सोचिए सोचिए सोचिए। 80% of 440 plus 20% of 220 is equal to what into 10%? सोचिए सोचिए सोचिए। 80% of 440 means 160% of 220 plus 20%, 180% of 220 यानी कि 360% ऑफ 110, यानी 36 into 11 कर दीजिए पहले, 36 into 11, 396। वो किसका 10% है? 3960 का है। बताता हूं कैसे, देखिए बहुत सुंदर क्वेश्चन है। आप लिखेंगे 160% प्लस 20%, इसको ऐड कर दिया of 220 is equal to what into 10%। जल्दी बताइए, ये दिख रहा है? इसका मतलब 180% है, इसे लिखेंगे 360% ऑफ 110, क्योंकि 11 से मल्टीप्लिकेशन हमें आता है, 11 से मल्टीप्लिकेशन हमें आता है। जल्दी बताइए, इसका मतलब क्या हुआ? 360%। इसका मतलब 36 into 11, 396 is equal to what into 10%. That means कि question mark is equal to 3960 answer. जल्दी बताइए ये होगा कि नहीं। देखिए दरअसल हम लोग क्या करते हैं, 36 इंटू 11 करते हैं और दरअसल इसको क्या करते हैं, 180% ऑफ पढ़ते हैं। पर ये सब कुछ क्या होता है, 80% ऑफ 440 plus 20% of 220 is equal to what into 10%. है ना, बढ़िया क्वेश्चन, सुंदर क्वेश्चन। बताइए बताइए। अगला सवाल, अगला सवाल, सवाल 7 into 5, 35, 3 105, 3 into 18, 54, 264 answer. समझ में आया? बताता हूं, देखिए कैसे। 18 डिवाइडेड बाय 7 into 5 ऐसा बनता है, इंटू 105। दरअसल ये क्वेश्चन का नेचर है, plus 210 is equal to what. क्या करेंगे बताइए, क्या करेंगे बताइए। 35 से 3 टाइम्स ना काट दें तो ये क्या हो जाए, 54 plus 210 is equal to what. इसका मतलब what is equal to 264 answer. जल्दी बताइए, होगा कि नहीं, होगा कि नहीं। अगला सवाल, क्वेश्चन नंबर 4। क्या करते हैं, 25 is taken as common, 61 minus 15। अरे रुकिए ना, 60 माइनस 15 करते हैं तो 45 plus 1, 46 into 25, 23 into 50, 1150, 30 less हुआ, 1120 आंसर। बताता हूं कैसे। असल में 61 माइनस 15 परसेंट मतलब into 25 is equal to what plus 30, ये क्वेश्चन है। इसका मतलब 46 into 25 is equal to what plus 30, इसका मतलब 23 into 50 is equal to what plus 30। बहुत सारी चीजें नजर आती है, देखिए जरा, यानी कि 1150 is equal to what plus 30, इसका मतलब what is equal to 1120 answer.
होगा ना। ये हमने क्या किया, 61 into 25 minus 15 into 25 is equal to what into 30। इसके लिए हमने किया 25 is taken as common. ऐसा करने से क्वेश्चन का पूरा ढांचा ही बदल जाता है। बोलिए बदलता है कि नहीं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 5, 11 क्यूब है, 11 से डिवाइड करेंगे, 11 स्क्वायर बचेगा, 121 बचेगा, यानी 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 1331 डिवाइडेड बाय 11 प्लस 90 इंटू 104। जानते हैं इसको कैसे करेंगे? दरअसल ये 11 क्यूब है, दरअसल ये 100 प्लस 4 है, नक्शा ही बदल गया, क्वेश्चन का नक्शा ही बदल गया। प्लस 9360, जल्दी बताइए, यानी question mark is equal to 9481 answer. जल्दी बताइए, करेंगे ना ऐसे कि नहीं? अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 6, 25% और 30%, ये तो बहुत आसान है ना जी, जल्दी बताइए। कई बार चीजें अलग तरह से भी होती हैं, आप सीधा सीधा 25% 30% निकाल सकते हैं, 20% कर सकते हैं। कभी कभी कुछ कुछ और करने का मन करता है। बताता हूं, पहले मैं क्वेश्चन लिखता हूं। 25% ऑफ 160 प्लस 30% ऑफ 200, देखिए is equal to 20% of what, है ना। क्या हम ऐसे लिख सकते हैं? 20% अगर हम कॉमन ले लें, ले लें तो ये क्या दिखता है? ये 20 इंटू एट्टी, जल्दी बताइए। जब इसको बोलेंगे 20 इंटू एट्टी है, 20% कॉमन ले लेंगे तो 200 बचेगा, जल्दी बताइए। और यहाँ भी 20 इंटू टेन, जानबूझ करके ऐसा करते हैं। ऐसा करने से क्वेश्चन का ढांचा ही बदल जाता है। 20% बोल देते हैं तो ये 200 होता है, प्लस 20% बोल देते हैं तो 300 होता है, is equal to 20% of what. मुझे बताइए क्या रह गया क्वेश्चन में? कुछ रह गया, कुछ रह गया। मैंने पहले ही कहा आप अलग तरह से इसको सॉल्व कर सकते थे, डेटा ऐसा कुछ नहीं था, निकाल भी सकते हैं, कर भी सकते हैं, लेकिन फिर भी जो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व करेंगे वो दूसरों से एक स्टेप आगे रहे।
समझ में आया? अगला सवाल क्वेश्चन नंबर सेवन, बड़ा फेमस नंबर है, मैं याद करने के लिए किसी को नहीं कहता, लेकिन हम जानते हैं 1024 एमबी का एक जीबी होता है, 1024 एमबी का एक जीबी होता है, 512 हाफ, 512 एमबी का एक हाफ जीबी होता है। ये डेटा सबको पता रहता है। 512 क्या होता है बताइए, तो 8 का क्यूब होता है। जल्दी बताइए, 8 का क्यूब को का मतलब क्या होता है? 8 का क्यूब मतलब 3 3 3 9 10, 2 टू द पावर 10 होता है, 2 टू द पावर 5 का स्क्वायर होता है, 32 का स्क्वायर होता है। ये सबको याद रहता है। 1024 32 का स्क्वायर होता है, 32 गुना 20, ना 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 ना, नहीं करते ना ऐसे, नहीं करते ना ऐसे। बताता हूं कैसे करते हैं। ये जो है ना, ये जो है ना, दरअसल ऐसा है, ये क्वेश्चन का नेचर है। जैसे ही आप ऐसे लिखते हैं कि ये वाला तो 32 है, तब मन करता है कि हम मल्टीप्लाई क्यों करें, क्यों करें, 40 प्लस 196 क्यों ना लिखें। जल्दी बताइए, ऐसे क्यों ना बनाएं। इसीलिए हमेशा मैक्रो व्यू मैटर करता है, देखने का नजरिया। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 8, देखिए क्या है, साढ़े दस है ना, seven into one point five, ten point five by four को हम ट्वेंटी वन बाई एट लिख सकते हैं कि नहीं, माइनस टू पॉइंट एट का हाफ वन पॉइंट फोर, तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि नहीं, ये बताइए, इज इक्वल टू व्हाट। ये नजर आता है कि नहीं, ये काम मन में होता है कि नहीं, बताइए, मन में होता है कि नहीं। अब, अब, अब थोड़ा इसको और इजी रखते हैं, अच्छा रहेगा। ये 7 है, ये 5 है, तो अच्छा है ना। Question mark is equal to 5 से 105 minus 56 by 40 is equal to what. इसका मतलब व्हाट इज इक्वल टू, देखिए 44 प्लस 5 49 बाई 40 आंसर। जल्दी बताइए। देखिए क्वेश्चन लिख देता हूं, seven into fifteen one point five by four है, माइनस टू पॉइंट एट इंटू दरअसल हाफ है, ये इसका मायने है, मीनिंग है, इसी रूप में समझना है। क्लियर?
अगला सवाल देखिए क्या है, मैक्रो व्यू लेंगे ना तो three into three, nine into eight, seventy two, बारह छक बहत्तर, ट्वेल्व आंसर। बताता हूं कैसे। दरअसल ये seventy two into seventy two into eight divided by twenty four into twenty four हमें ऐसा दिखता है, हमें ऐसा दिखता है। और जब ऐसा दिखता है तो फिर क्या होता है वो देखिए, क्या होता है वो देखिए। सिक्स किसको बोलते हैं? टू यहां से लिया, थ्री यहां से लिया, सीधा ट्वेल्व को बोलते हैं। जब मन में करते हैं तो कुछ और होता है, कॉपी में करते हैं तो कुछ और होता है। मन में करते हैं तो निकलता था सेवेंटी टू, कॉपी में करते हैं तो सिक्स उड़ा देते हैं। बताइए बताइए बताइए, है ना सुंदर क्वेश्चन, बढ़िया question, memory best. Six cube two one six होता है, थर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे सिक्सटी होगा कि नहीं, और माइनस फोर्टी वन माने नाइनटीन होगा कि नहीं। कैसे हमने इसको कहा sixty minus forty one is equal to what, यही हमारे मन में होता है, is equal to nineteen answer. क्यों मन में होता है, क्या मन में होता है, कैसे मन में होता है, ये देखिए five into eight point two is equal to what. अरे मुझे बताइए टेन टाइम्स एटी टू, तो ये क्या हुआ फोर्टी वन। उसके बाद देखिए, मतलब कुछ ऐसा समझते हैं कि फाइव इंटू एटी टू बाई, देखिए एटी टू है ना, टेन टाइम्स करके हम ऐसे करते हैं कि इसको टेन बना देते हैं, five into two into four point one ऐसा समझ लेते हैं, इसलिए टेन होकर के ऐसा होता है। ये सिक्स का क्यूब इंटू टेन ऐसा है और डिवाइडेड बाय सिक्स का स्क्वायर है, तो सिक्स इंटू टेन होगा कि नहीं, जल्दी बताइए। ये मीनिंग है इसका, ये इसका अर्थ है, ठीक है, क्लियर। अगला सवाल, नाइन्टी परसेंट ऑफ हंड्रेड। ये डेटा ऐसा है कि हम लिख देते हैं नाइन्टी माइनस ट्वेंटी सेवेंटी, और सेवेंटी के बाद थर्टी का सिक्सटी परसेंट बोलेंगे तो एटीन। हम कहते हैं सेवेंटी में एटीन को ऐड करते हैं। अरे काहे ऐड करते हैं, सिक्सटीन हटा करके टू क्यों ना बोले, 72 क्यों ना बोलें। ऐसे देखिए, 90% ऑफ 100 minus 20 plus 60% of 30 minus 16 is equal to what? हम इसे 90 माइनस 20 क्यों ना बोलें, प्लस हम इसे 18 माइनस 16 क्यों ना समझें, नक्शा न बदल जाए। 70 प्लस 2 यानी 72 आंसर। ये काम मन में होता है तो किस तरह से होता है, देखा आपने? 11 का क्यूब 1331 होता है तो क्यूब रूट 11 हुआ, इंटू 12 हुआ, 11 इंटू 12 हुआ, डिवाइडेड बाय 2 है ना, तो 11 इंटू 6, 66 प्लस 3, 69 बोलेंगे आंसर। ऐसे ऐसे ये क्यूब रूट ऑफ 1331 है, cube root into 144 divided by 2 plus 3 is equal to what? ये दरअसल 11 into 12 by 2 plus 3 is equal to what होता है। और इसका मतलब हम ऐसे लिखते हैं, 66 plus 3 is equal to what? What? इसका मतलब 69 आंसर। ठीक है, बताइए अगला सवाल। 1500 तो है ही, 5% का माने क्या हुआ? 5% का मतलब 35 और फिर माइनस 65, 100, 1400 आंसर। अरे सोचिए सोचिए सोचिए, 1500 माइनस 5% ऑफ 700 माइनस 13 into 5 is equal to what? हम कहते हैं 1500 minus 35 minus 65 is equal to what? हम कहते हैं what is equal to 1500 minus 100 यानी 1400 आंसर। जल्दी बताइए, करेंगे कि नहीं करेंगे? सोचिए क्या है, बड़े सुंदर क्वेश्चन है। 15 इंटू 12 वही होता है जो 6 इंटू 30 होता है, 5 आंसर। अरे इस क्वेश्चन में तो मजा आ गया, इस क्वेश्चन में तो मजा आ गया। 15 into 12 divided by 6 into 30 plus 2 square is equal to What? इसका मतलब 15 इंटू, देखिए मल्टीप्लाई करते नहीं है, लेकिन कभी-कभी मन करता है तो क्या करें बताइए ना। अब ऐसा आ जाएगा तो क्या करें, यहाँ भी डिवाइडेड है, ठीक है, क्यों ना करें, प्लस फोर क्यों ना करें, यानी कहने का मतलब one plus four means five answer, जल्दी बताइए, है ना। और लास्ट क्वेश्चन देखिए, हम जानते हैं नाइन का क्यूब सेवन टू नाइन होता है, तो nine divided by, divided by nine नहीं, डिवाइडेड बाय नाइन इंटू थ्री। नहीं समझे? देखिए क्या है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, सुंदर question. Cube root of seven two nine है, डिवाइडेड बाय नाइन ऑफ थ्री लिखा हुआ है, वो अटैच्ड है। ये स्क्वायर रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव है, divided by square root of nine is equal to what है। दरअसल ये नाइन बाय नाइन इंटू थ्री है प्लस फाइव बाई थ्री है इज इक्वल टू व्हाट। जल्दी बताइए क्वेश्चन क्या है। बढ़िया क्वेश्चन, बढ़िया सवाल। कहने का मतलब क्वेश्चन मार्क ये स्क्वायर रूट है, ध्यान रहे स्क्वायर रूट है, यानी one by three plus five by three six by three two. इसका मतलब question mark is equal to two square यानी फोर आंसर। जल्दी बताइए होगा कि नहीं? क्लियर? कैसा लगा ये सेशन, मजा आया कि नहीं? simplification के क्वेश्चंस अलग ही तरह से बनते हैं, ये आपको विश्वास हुआ कि नहीं? अगर आप इन मेथड्स का इस्तेमाल करेंगे तो 15 क्वेश्चंस को लेस देन 6 मिनट्स में सॉल्व करने में आप कामयाब होंगे और इसका आपके पूरे एग्जाम पर क्या असर पड़ेगा सोच लीजिए। Okay, all the best, bye.